महाफार गदायुद्धारंब हो कर दिएक भी एक कर दोगा थे एक कर दोगा खेख एक रएक रहाँ कर दोगा रहाँ अवा जप इसे एक रहाँ से एक रहाँ गजदा है कि वोऑ जोब चैना है कि वो सबना है पिना ओपाफ किरहां जाएवाँ. चर्प ओल मग और करो हुआ का जाँ कर दा का ओ inten heart भ। ऐनल कर दो कि रल एप्र जाँ के ओ कि का बल 10 पनाव भीग इंग फंठ बल्रह चाने बीघ और कर दो! हुआ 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 हु कर दो!! है, है फुटर कर।浏inter. ल الإن एमच्च है, हाज लुटियर कि अो खुटरे? Come on! Come on, but you like it! Come on, brother! Come on! Come on! Come on! आउठ दूमार लोच की उलएफ वोच बोच में हुग हाऊ हुग हाप हहाहा हुग हुओ हुग हुग अए वह! हुआ! हाँ! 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 जल बुर्वार! अए! यह! पास।े? बुचे बुट अगड़ा भरी होुदा ए गादेराना सुने? यहां व्योपारियों के भाशा न बोले। तो यदि युद्ध यम्यानुसार चलता रहा, तो मजले भाईया की बना जैनिश्चत है। मजले भाईया के पास भाउबल अधिका है। परन्तो दुर्योथन के पास फुर्टी भी है, और बादागा भारीका शेवात। परन्तो दुर्योथन की गदा का संदर्य दिता रहता। किन्तु ये क्रिड़ा नहीं युद्ध है, पार्थ, युद्ध है। पार्थ, मजले भाईया को उनकी प्रतिग्या याद दिलाओ। कौंसी प्रतिग्या? क्या तुम भोल गया कि उन्होंने हस्तेनापूर रादसभा में द्रॉपदी के अपमान के उपरांध दुर्योधन के विशा में क्या प्रतिग्या ली थी? उन्होंने दुर्योधन की जंगा तोरने की प्रतिग्या ली थी। किन्तु ये गधा यूद है केशव और गधा जंगा तक जाए नहीं सकती तो या मजले भाहिया दुर्योधन के शव की जंगा तोड़ेंगे पार्थ तो मुने उनके प्रतिग्या याद दिला दो फिर वो जाने और उनका काम नहीं केशव है तो यूद देखो कि I'm a झत BLACK के है तो मुना घुटेख्या को सी घरे वोचे में खालय को यूद देखो है तो मजले भाहिया पलती प्रतिशन देखिए ना आओ पल्यभाहिया हो पड्यी अ तोंद ध्राइखो हो उआ हो इसा टो... अघो नह दूस्में करना.... आढ मुह। तकी आटिक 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 ंआटिक उर आटिक हम इया लेक आटिक domain रो तुम्ने मुझे चंसे मारा, भीम राख भाइच आपने क्या पूला नहीं कुदर उदर, जब वही जनगा है ना तुम्ने मुझे को बिखाना चाहता था तुम्ने मुझे नहीं, नहीं तुम्ने मुझे नहीं, नहीं यह राजा भी है इसकी मुझे का फ़ान नकरों भे आपने किसी का अप्पान करने के लिए जीवित ही नह रहेगा थे काम तेरी भीम आज तुने अपने खुरुजनों का अप्पान क्या है क्या अचार्य द्रोन और स्वायम मैंने तुझे इस शिक्षा नहीं दी थी कि गदाय उद्र कमर से नहीं उदाता ये पिरा से तरफता हुआ दुर्य उदान नहीं ये तेरे गुरु की परेण और खायल पड़ी है जिसे केवल तरे कायरत पकास्ते है लेख निठी कर सचता हूँ आज मैं इस काय बच्ची मित नहीं सोड़ूगा जाले मेरी बात सुनीजे दाओ तर आप जो आगिया देंगे मैं उसका पालब करूगा क्या काओगे तुम आप उनके भी कह सकते हो आपका गोग से राखो परताओ पिर भी यदि आप यागिया देंगे तो मजले भया सुरम अपना सीर काटकर आपके चड़ों में अरपित कर देंगे मैं जानता था मैं जानता था कि तुम कोई नो कोई किन तो अवश्य पीच में लाओगे तुम यह भी जानते हो किषिन कि आप तुम इसके पचाओं में कुछ भी नहीं कह सकते मचले भयानीन की जνगातों कर दो lagi नहीं कि आप था हे दो घुसक्त किया जोनी तो के साथ तो इसने कपट क तो और कुछ किता ही नहीं हो धैर के लाक्षक में आग इसी नि लगवाई धित क्लम में गंधार नरेश शकुनी के पासों ने कपट किया यह आप जानते हैं भारत कुलवदू द्रवपदी बालों से पकड़कर भरी राद सभा में घसीड कर लाई गई यह आप जानते हैं और इस सव्य योध्धा ने जंगा खोल कर उसे उस पर बैठने के लिए आमंत्रित किया था क्या यह नहीं क्थ दौका सब्सक्राइब Does Me आपने कभी दुर्योधन ख़ूर नहीं टोका हो कि या मर्यादाइ भी पक्षपाद करती है दाउ कि यादी दुर्योधन किसी बाट रहा काना लंघन करें तो वो ठीक और यादी मजले भर्या भीम से ओन दुकु नहीं हेँ वहा हो कि तूटना ही था इस जंगा को क्योंकि मजले भाईया प्रतिक्या बब्त थे कि मुझे ये बता हिए दाओ कि यदि मजले भाईया के स्थान पर आप रहे होते तो आप क्या करते कि ये न भूलिए कि जब अर्जुल और दुर्योदम दोने इस धर्म युद्ध का निमंत्रन लेकर आपके पास आये थे तो आपने समय कि इस चुनोथी को स्विकार नहीं किया था आप तीर्थ यात्रा पर निकल गए थे दाओ तीर्थ यात्रा पर जब धर्म और अधर्म के बीच युद्ध होने जा रहा हो तब केवल एक तीर्थ स्थान रह जाता है दाओ केवल एक तीर्थ स्थान रण भूमी कि जिस युद्ध से आप भाग गये थे दाओ उसके अंतिम ख्यणों में आकर उस पर अपना प्रभाव डालने का प्रत्म न कीजिए कि वैसे आप दाओ है कि यदि फिर भी आप भीम का वद करना चाहते हैं तो यह लीज यह मैं हट जाता हूं पीच से मैं फिर भी दूंसे सहमत नहीं कृशन कि मैं सदव इस बात पर लज्जित रहूंगा कि स्वाए मेरी बुवा का ये पुत्र मेरा शिश्य भी है कि और मैं सदव इस बात पर गर्व करूंगा कि मैं दुर्योधन का गुरू हूँ कि दाओ की बात का क्या बुरा मानना मजलब है या वो मर्यादा को अलगत्व में देखते हैं खिलतु मर्यादा शून्य में नहीं उपती इसलिए आप अपना कि दुर्योधन को उसके मृत्यों के साथ अकेला छोड़ दीजिए क्योंकि इसके मृत्यों उसके पराजय से अधिक महत्वपूर्ण नहीं है कि यह धर्म के विजय और अधर्म की पराजय का दिन है कि सोर्यास्त ही सामने ही है और विजय की पहली रात तो गौरव शिविर में ही बतानी चाहिए ना मजले भाईया माभार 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 कर दो